17 अक्टूबर का दिन है और जो मेरे गाइड हैं वो हैं गजु भाई, गजु भाई के साथ माना गाउं के एक और साथ ही उनके साथ चल रहे हैं गजु भाई के बारे में बताऊं तो वो निम से एडवांस माउंटिनिंग की ट्रेनिंग उन्होंने की हुई है गजु भाई ने और गड़वाल उनवस्टी जी लोजी डिपार्ट्बेंट के लिए वो इन हिमाले गलेशियरों के लिए रिसर्च में उनका साथ देते हैं और इसके साथ ही वो स्विद डेंड की जो जिरckoने युनस्टी है जीरिक युनस्टी भी इन हिमाले के गलेशियरों के लिए काम कर रही है तो इनके लिए भी डेटा करने के काम गजु अपने टीम के साथ करते हैं गजु भाई ने ये ठीक बाला कुन के नीचे यहां पर आज उन्हों ने कहा है कि हम यहीं पर अपना पहला दिन 17 अक्टूबर को हम अपना कैम्प लगा रहे हैं इसके बाद अगर बात करूं मैं तो इससे आगे हमें जो है जो जगहें फिर से आप सामने देख रहे हैं बाला कुन परवत और भागी रती क्लेश iir के अगर मैं बात करों 15 किलो मिटर का यहْंग्लेशियर है जिसकी लंबाए 19 किलो मिटर है सतूपन ईलगा 12-13 किलो मिटर का इह ग्लेशियर है चोखंबा से यह ग्लेशियर निकल रहे हैं दोनों बीच में से अलग कर रहा है यह बालाकुन परवत और ठीक इसके बैक साइड में आमेकल सहस्त्र धारा दिखाई देगी जहां सो धाराएं एक साथ सपोवन सहस्त्र धारा नीलकंट से होते वे वो धाराएं निकलती है नीलकंट परवत जो ठीक बदरिनात के पीछे आपको दि चौण सट पैंसट सो मीटर ही है सामने यह अलकापूरी इस पूरे इलाके को कहते हैं और ठीक इसके यहां पर लक्ष्मी वन है लक्ष्मी वन से आगे जो यह तमाम गिलेशेरों से जो पानी निकल रहा है वो अलकनंदा नदी वहां से बनती है अलकनंदा और भागी रथी देवप्रियाक से आगे जो है वह वहां से गंगा नाम पढ़ता है नदी का और सामने ठीक आपको इस टेम पर वसुधारा दिखाई दे रही होगी वसुधारा के ठीक यहां पर जो है यह कुवेर परवत है और यह अलकापूरी है कुवेर जी जो है वह यक्ष और लाकरा है है तो यह वही इलाका है खुवेर परवत अलका पूरी उनकी राजधानी और कहते हैं Dip bunu का ये जो माइटलोजी शास्त्रों के इसाब से ठीक उदर कहीं पीछे हम बद्रिनात को पीछे छोड़ाए हैं मानागाउं से होते वे हम मानागाउं को ठीक अपोजिट से सहस्ते धारक अपोजिट से होते वे हम यहां पे पहुंचे हैं और काफी खूबसूरत दो बुग्याल भी आस्ते में पढ़े थे रास्ता जो है वह यहां पैसें लक्षल farm के बाद Алख से काफी बड़े बड़े बोलडर हैं जिन बोल्ड़रों से होते में घुजरना पड़ रहा है हैं और आगे का रास्ता भी बिल्कुल मोरें से होते हुँ घुजरेगा कि फिलाल आज के ब्लॉग में इतना ही यहां जो बालाकुन परवत से आगे चक्रतीर्थ की जब हम यातर शुरू करेंगे और सतोपंध ग्लेशियर सतोपंध तक जो हम पहुंचेंगे सतोपंध ताल तक कोशिश रहेगी कि हम 18 अक्टूबर को सतोपंध ताल तक हम पहुंचे ताकि समय से हम नीचे भी आ सकें